हाय फ्रेंड्स, Food Gully में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू और पनीर की बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी। इसके लिए मैंने मिक्सर जार लिया है, तीन हरी मिर्चें, तीन लहसुन की कलियाँ और वन हैंडफुल यहाँ पे मैंने ऐड किया है फ्रेश हरे धनिया के पत्ते। और साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे आधे नींबू का रस। इसे हमें दरदरा सा पीस लेना है, बिल्कुल फाइन पेस्ट ना बनाएं। एक बॉल में हम इस पेस्ट को डाल देंगे। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे हाफ कप पनीर। ये हमारा फ्रेश पनीर है, होममेड। आप चाहे तो बाज़ार से लाएं और इसे ग्रेट करके डाल सकते हैं। इसी के साथ हम लेंगे यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के आलू जो बॉईल किए हुए हैं। इसे ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लें या फिर किसी भी चीज़ से इसको मैश कर लें। अब इसमें ऐड कर देंगे। अब डालेंगे कुछ मसाले। हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने लिया है भुना कुटा जीरा, वन फोर टी स्पून Kebab मसाला। इसकी रेसिपी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है। ये हमारा होममेड है, बहुत ही ज़बरदस्त सा मसाला बनता है, Kebab का मसाला है ये हमारा, आप जाकर चेक कर सकते हैं। हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने ऐड किया है चाट मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें और साथ ही यहाँ पे ऐड किया है मैंने हाफ टी स्पून काला नमक और उसके साथ वन हैंडफुल बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता। इसे अच्छे से मिला लेंगे हम ताकि सारे मसाले अच्छे से मिल जाएं। और मिलाने के बाद हमें इसमें छोटे-छोटे बॉल्स बनाने हैं। जैसे गुलाब जामुन की जो साइज़ होती है, बिल्कुल मैं वही साइज़ दे रही हूँ। आपको जिस शेप में पसंद हो, जो साइज़ देना हो वो साइज़ दे सकते हैं आप। इस तरह करके हम सारे बॉल्स बना लेंगे यहाँ पे। ये देखिए हमारे सारे बॉल्स बन चुके हैं। अब एक बॉल में लिया मैंने पानी और जितना बॉल्स हमारा था आलू और पनीर का उतना ही मैंने ब्रेड लिया है। उसके एजेस को मैंने कट कर लिया है। अब इसे पानी में भिगोना है और इसे डैप करना है। एक्सेस पानी जो हमारा निकल जाए और जो हमारा ब्रेड है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और पतला हो जाए। अब इसमें रखेंगे वो बॉल्स हमारा आलू और पनीर का और इसे जैसे हम लड्डू बनाते हैं बिल्कुल हाथों को वैसे ही दबाते हुए इसको गोल शेप में ऐसे कर लेना। बाकी के हम सारे ऐसे ही बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए हमारे सारे बॉल्स बन चुके हैं और तेल भी गर्म हो चुका है हमारा। अब एक एक करके हम सारे जो बॉल्स हैं हमारे पनीर और आलू ब्रेड के, इसमें हम ऐड करेंगे। जब भी आप कोई भी तेल का जो चीज़ें बनाएं तो उसमें आप ख़ास ध्यान रखें, सेफ्टी कम फर्स्ट। बिल्कुल एहतियात से बिल्कुल धीरे धीरे आप इसमें ऐड करें, इसमें डालें आप।
फ्लेम जो हमारा है मीडियम है। मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे चार से पाँच मिनट तक, ताकि हमारा जो ब्रेड है वो अच्छे से पक जाए एक तरफ से। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब भी कर दें। ये देख सकते हैं चार से पाँच मिनट बाद हमें इसे पलट देना है ताकि हमारा जो बॉल्स है वो दूसरे तरफ से भी अच्छे से पक जाए। ये देखिए, इसको पलटने के लिए मैंने यहाँ पे आयरन का पतला सा रॉड मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। ये मेरा फेवरेट रॉड है। मैं जब भी कोई भी डीप फ्राई करती हूँ तो मैं इसका यूज़ करती हूँ। ये इससे ना बहुत ही आसानी से हमारा जो कोई भी चीज़ हो वो उससे अच्छे से पलट जाता है बिना ब्रेक हुए। तो आप किसी भी चम्मच की सहायता से इसे पलट लें। ये देख सकते हैं सारे बॉल्स हमने पलट लिए हैं। अब एक तरफ से भी पका लेंगे पाँच से चार से पाँच मिनट तक। फ्लेम हमारा फ्लेम जो हमारा है वो मीडियम पे ही है। और बस जैसे हमारा बन जाए बस हमें इसे निकाल लेना है। और आपके ज़बरदस्त से पनीर और आलू के पकौड़े रेडी हैं। बॉल्स हमारे, इसे आप रमज़ान में ज़रूर ट्राई करें। Thank you. अल्लाह हाफिज़।